हेलो दोस्तों, जय हिंद टू एवरीवन। तो दोस्तों, आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं BSF smt workshop के बारे में। तो दोस्तों, इसके हाल ही में आपके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हैं। लास्ट डेट जो आपकी रहने वाली है वो 17 जून आपकी लास्ट डेट है। उससे पहले पहले दोस्तों आपको जो है फॉर्म अप्लाई कर देना है। तो दोस्तों, इस वीडियो में अपन जानने वाले हैं लास्ट टू ईयर का जो फाइनल कट ऑफ इसमें क्या रहा है, और साथ ही दोस्तों मैं आपको प्रोवाइड कराने वाला हूं 2023 का जो ओरिजिनल question paper है आपका सीबीटी एग्ज़ाम का वो। तो दोस्तों, अभी जो आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लास्ट ईयर इसका क्या फाइनल कट ऑफ रहा था दो साल का। उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों आपको प्रिपरेशन करना है, कितना कट ऑफ किस पोस्ट में कितना कट ऑफ जा रहा है, उसी के अकॉर्डिंग ही आपको मार्क्स जो है प्राप्त करने हैं, तभी आपका दोस्तों सिलेक्शन हो पाएगा। और साथ ही दोस्तों आपको सिलेबस भी पता होना चाहिए क्या आपका इसमें सिलेबस रहने वाला है। दोस्तों अपन ओनली इसमें कांस्टेबल की बात करेंगे। और साथ ही दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने से पहले दोस्तों आपको देख लेना है आपकी हाइट कितनी है, और दोस्तों इसमें कितना हाइट मांगा गया है उसी के अकॉर्डिंग आपको अपना फॉर्म फिलअप करना है। दोस्तों कई बार काफ़ी कैंडिडेट हाइट दोस्तों देखते नहीं हैं, डायरेक्ट फॉर्म अप्लाई कर देते हैं, रिटन एग्ज़ाम भी उनका निकल जाता है। तो दोस्तों उनको जो है फिजिकल के अंदर आउट कर दिया जाता है। तो दोस्तों ऐसी गलती आपको नहीं करना है, अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। पहले आपकी हाइट देख लेना है कितना हाइट है, उसी के बाद ही दोस्तों अपना जो है फॉर्म आपको अप्लाई करना है। तो दोस्तों सबसे पहले अपन बात करेंगे इसमें लास्ट टू ईयर का फाइनल कट ऑफ क्या रहा था। उसके बाद दोस्तों मैं आपको कुछ क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूं। और ये दोस्तों जो question paper है, ओरिजिनल question paper, ये आपको टेलीग्राम ग्रुप पे दोस्तों मिल जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में, वहाँ से जाके आप जो है इसको देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं आपको सिलेबस के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और साथ ही दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये 2022 का आपका फाइनल रिजल्ट आया था, तभी दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था इस पर। उसी वीडियो में से दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ कितना क्या कट ऑफ आपका रहा था फाइनल मेरिट का। तो दोस्तों सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं एसआई व्हीकल मैकेनिकल के बारे में, क्योंकि दोस्तों इस बार जो है ओनली एसआई व्हीकल मैकेनिकल की ही आपकी पोस्ट आई है। SI store keeper, SI auto electrician की दोस्तों आपकी पोस्ट नहीं आई है, इसलिए आप इसकी कट ऑफ के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। तो दोस्तों आपकी यूआर की 71 कट ऑफ रही थी व्हीकल मैकेनिकल के लिए, ईडब्ल्यूएस में 68, ओबीसी में 68, एससी में 61 और एसटी में 58। उसके बाद दोस्तों डायरेक्ट अपन बात कर लेते हैं कांस्टेबल अफोस्टर मेल। तो दोस्तों इसमें जो है आपकी 74 कट ऑफ रही थी यूआर की, ईडब्ल्यूएस की 65, ओबीसी की 67 और एससी की 61। उसके बाद दोस्तों टर्नर के अंदर आपकी 76 यूआर की और 76 एससी, 69 एसटी। उसके बाद दोस्तों आपकी जो रही है कांस्टेबल पेंटर की 62 यूआर, ईडब्ल्यूएस की 53, ओबीसी के दोस्तों इसमें वैकेंसी नहीं था, एससी का 49 और एसटी का 68। उसके बाद पेंटर की दोस्तों अपन बात कर लेते हैं। पेंटर की दोस्तों मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद वेल्डर, वेल्डर मेल कैंडिडेट के लिए 74 दोस्तों रही है यूआर, ईडब्ल्यूएस की 74, एससी की 73। उसके बाद वेल्डर फीमेल के लिए दोस्तों 74 आपकी कट ऑफ रही है यूआर के लिए। उसके बाद दोस्तों व्हीकल मैकेनिकल मेल कैंडिडेट के लिए 71 यूआर के अंदर, ईडब्ल्यूएस की 52 और ओबीसी की 75 और एक्स सर्विसमैन की 46। उसके बाद मेल कैंडिडेट के लिए दोस्तों 45 ही आपकी इसमें कट ऑफ रही है व्हीकल मैकेनिकल के अंदर। उसके बाद एसकेटी के अंदर 73 रही है यूआर, एससी की दोस्तों इसमें रही है 70। उसके बाद ओटीआरपी की अपन बात कर लेते हैं, मेल कैंडिडेट के लिए 77 और ईडब्ल्यूएस के लिए 55 और ओबीसी के लिए 72 और एससी के लिए 70 और एसटी का 62। उसके बाद ओटीआरपी फीमेल के लिए 47 रहा है। फिटर के लिए दोस्तों मेल कैंडिडेट के लिए 77 यूआर के अंदर, ओबीसी की 76 और एससी का 71। उसके बाद कारपेंटर के अंदर दोस्तों 73 रही है यूआर, 74 रहा है ओबीसी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी ठीक ठाक ही इसमें कट ऑफ दोस्तों रहता है आपका, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी कम रहता है और कंपटीशन आपका कहीं ना कहीं ज़्यादा देखने को मिलता है। उसके बाद B S T S black smith और टेन स्मिथ के अंदर दोस्तों मेल कैंडिडेट के लिए 67 रहा है यूआर के अंदर, ईडब्ल्यूएस की 64 और ओबीसी का 70, 50 रहा है एससी का, एसटी का 58। उसके बाद दोस्तों ऑटो इलेक्ट्रिकल का आपका इसमें रहा है 55 यूआर, 77 ओबीसी। तो दोस्तों ये जो है आपका कट ऑफ है 2022 का। उसके बाद अपन बात कर लेते हैं हाल ही में जो आपकी रिक्रूटमेंट आई थी 2023 के अंदर उसका। इसी के अकॉर्डिंग दोस्तों आपको देख लेना है कितना आप जिस पोस्ट से आप अप्लाई कर रहे हैं उसमें कितना कट ऑफ जा रहा है दोस्तों, उसी के अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करना है, अदरवाइज आपका सिलेक्शन नहीं होगा अगर आप अच्छी प्रिपरेशन नहीं करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं final merit list of candidate selected for various post group B and C SMT workshop in BSF 2023। तो दोस्तों 2023 के अंदर क्या कट ऑफ आपकी रही है उसके रिगार्डिंग में अपन बात कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इसमें एसआई व्हीकल मैकेनिकल के लिए, क्योंकि दोस्तों अभी आपकी इसी में वैकेंसी आई है, अदर पोस्ट की बात करने में दोस्तों कोई मतलब नहीं है। यूआर की आपकी रही है 67, और ओबीसी की रही है 67। तो दोस्तों आपको ये भी देख लेना है कि इस बार वैकेंसी कितना है। पिछली बार दोस्तों वैकेंसी भी ज़्यादा था, 2022 वाले में ज़्यादा वैकेंसी था, 23 वाले में और कम था, और अभी जो 24 की आपकी रिक्रूटमेंट आई है दोस्तों इसमें एक एक दो दो वैकेंसी है। तो आप देख सकते हैं कितना आपका कट ऑफ इसमें रहने वाला है। दोस्तों मैं किसी को डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूं दोस्तों, आपको मैं सावधान कर रहा हूं कि आपको किस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन करना है, कितने लेवल तक अपनी प्रिपरेशन करना है कि आपका सिलेक्शन हो जाए। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कांस्टेबल ओटीआरपी के अंदर दोस्तों यूआर की 69 रही है, एससी की 64, एक एक वैकेंसी था दोस्तों इसमें। उसके बाद एसकेटी यूआर के अंदर 73, यूआर फीमेल की 56, ईडब्ल्यूएस की दोस्तों इसमें रही है 67, एससी की 67। उसके बाद फिटर का दोस्तों इसमें ईडब्ल्यूएस का एक वैकेंसी था, उसका रहा है 73। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो एक एक वैकेंसी है उसमें काफ़ी आपका हाई कट ऑफ रहता है दोस्तों। ऑटो इलेक्ट्रिकल के अंदर यूआर की दोस्तों एक वैकेंसी था और 80 आपका इसमें कट ऑफ रहा है। यूआर फीमेल के लिए 79, ईडब्ल्यूएस का 68, ओबीसी का 66। उसके बाद दोस्तों ऑटो इलेक्ट्रिकल के अंदर दोस्तों तीन वैकेंसी था, दो ही वैकेंसी फिलअप हो पाया दोस्तों, क्या रीज़न रहा ये अपन को पता नहीं है। उसके बाद कांस्टेबल व्हीकल मैकेनिकल के अंदर दोस्तों यूआर की दो वैकेंसी था और 75 इसका फाइनल कट ऑफ रहा है। उसके बाद कांस्टेबल बीएसटीएस का दोस्तों दो वैकेंसी था, ओबीसी का 72 इसका कट ऑफ रहा था। वेल्डर का दोस्तों यूआर की दो वैकेंसी थी, 68 इसमें आपका कट ऑफ रहा है। उसके बाद बात कर लेते हैं कांस्टेबल पेंटर। पेंटर में यूआर में दोस्तों एक वैकेंसी था, ओबीसी में एक वैकेंसी था, तो यूआर में 72 आपका फाइनल कट ऑफ रहा था, ओबीसी का 66। तो दोस्तों आप देख सकते हैं लास्ट टू ईयर का मैंने आपको कट ऑफ बता दिया है। इसी के अकॉर्डिंग जिस पोस्ट से आप अप्लाई कर रहे हैं उसका आपको कट ऑफ देख लेना है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको प्रिपरेशन करना है और उससे ज़्यादा ही मार्क्स दोस्तों आपको जो है प्राप्त करना है। तो दोस्तों इसके बाद अपन बात कर लेते हैं सिलेबस। तो दोस्तों एक बार अपन सिलेबस पे नज़र डालते हैं, क्या आपका इसमें सिलेबस रहने वाला है। दोस्तों वीडियो आपका थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट दोस्तों आपके लिए वीडियो जो है इम्पोर्टेंट रहने वाला है। बार बार दोस्तों आपको वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये वीडियो देखने के बाद आपको मैंने फाइनल ईयर का कट ऑफ बता दिया, सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, और लास्ट ईयर का जो आपका पेपर हुआ था वो दोस्तों मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। इसके बाद दोस्तों कोई वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आपका जो सिलेबस रहने वाला है, ओनली अपन बात करने वाले हैं कांस्टेबल टेक्निकल पोस्ट के लिए। तो दोस्तों 25 क्वेश्चन होंगे मैथमेटिक्स के, 25 क्वेश्चन होंगे रीजनिंग का, 25 क्वेश्चन आपका रहने वाला है जनरल अवेयरनेस एंड जीके का, और 25 क्वेश्चन दोस्तों आपका जनरल साइंस आपका इसमें रहने वाला है दोस्तों।
और दोस्तों आपका टोटल जो है 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आपका इसमें रहने वाला है। दो आवर का आपको इसमें टाइम दिया जाएगा। और दोस्तों मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स दोस्तों इसमें दिया हुआ है। और साथ ही दोस्तों नेक्स्ट फ़ेज़ जो आपका रहने वाला है P S T, P T, trade test, detailed medical examination, document verification, तो दोस्तों उसमें जो है आपको छः गुणा कैंडिडेट को दोस्तों बुलाया जाएगा, यानी एक वैकेंसी है तो छः गुणा छः कैंडिडेट को दोस्तों उसमें बुलाया जाएगा। तो वैकेंसी का कैटेगरी वाइज छः गुणा कैंडिडेट को नेक्स्ट फ़ेज़ के लिए इसमें बुलाया जाने वाला है। उसके बाद दोस्तों एक नज़र में अपन देख लेते हैं हाइट इसमें क्या रहने वाला है। तो दोस्तों हाइट जो है आपकी सभी कैटेगरी के लिए E W S, O B C, S C और यू आर के लिए दोस्तों एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपकी हाइट इसमें रहने वाली है मेल कैंडिडेट के लिए, और फीमेल की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपकी इसमें हाइट रहने वाली है। उसके बाद चेस्ट आपकी मेल कैंडिडेट के लिए 75 सेंटीमीटर से 80 सेंटीमीटर आपकी इसमें चेस्ट होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों इसमें जो काफ़ी कैटेगरी दोस्तों इसमें दिया हुआ है उसमें कुछ आपका हाइट में दोस्तों छूट दी गई है। तो दोस्तों एक और मैं आपको बता देता हूँ, शेड्यूल ट्राइब यानी एस टी कैटेगरी के लिए दोस्तों एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आपकी हाइट इसमें रहने वाली है। उसके बाद दोस्तों अपन डायरेक्ट बात कर लेते हैं आपका ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर के बारे में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये आपका लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर है। 6 अगस्त को आपका एग्ज़ाम हुआ था 2023 के अंदर। दोस्तों ये जो है कांस्टेबल व्हीकल मैकेनिकल के कैंडिडेट का आंसर की है। तो दोस्तों SMT workshop के अंदर कांस्टेबल की जितनी भी पोस्ट हुई हैं सबका दोस्तों सेम पेपर था। एसआई का दोस्तों अलग था क्योंकि उसमें टेक्निकल सब्जेक्ट आपका अलग पूछा गया था। तो दोस्तों इसमें आपका जो है सभी पोस्ट के लिए एक ही क्वेश्चन पेपर आया था। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें पहले मैथमेटिक्स दिया हुआ है। दोस्तों कुछ मैं आपको दो चार क्वेश्चन क्वेश्चन दिखा देता हूं दोस्तों जीके का। उसके बाद दोस्तों जो ये एकदम ज़्यादा हार्ड पेपर दोस्तों नहीं आया था आपका और ज़्यादा इजी भी नहीं था, बट दोस्तों इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी कर लेना है। ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम हुआ था लास्ट ईयर। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आपके देखे गए हैं दोस्तों घन घनाभ वाला जो आपका क्षेत्रमिति दोस्तों जो आपका टॉपिक है उससे काफ़ी पाँच से छः क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछे जाने वाला है। दोस्तों मैं आपको पिछली बार जो आपकी रिक्रूटमेंट आई थी उस टाइम भी दोस्तों आपको गाइड किया था कि इससे पाँच से छः क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और वैसा ही दोस्तों वाटर विंग में आपका देखा गया था। तो नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों मैं आपको वाटर विंग का भी लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये मैथमेटिक्स का है, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे दोस्तों मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप आपको ज्वाइन कर लेना है, वहाँ से आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको पीडीएफ नहीं चाहिए, आपको ओनली ये पेपर ही देखना है, तो दोस्तों मैं जीके जीके का आपको क्वेश्चन बता देता हूँ। उसके बाद ये जो पीडीएफ जो है आपको दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड करके ए टू जेड क्वेश्चन देख सकते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में महिला साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो दोस्तों ये जो है मिजोरम के अंदर है। दोस्तों करंट से भी काफ़ी क्वेश्चन आजकल पूछे जाने लगे हैं। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाओं को शामिल करने के लिए मापदंड विकसित करने के लिए उन्नीस सौ छियानवे में किस समिति का स्थापना किया गया था? तो दोस्तों ये जो है पाहवा समिति था। उसके बाद अगला जो है आपका ट्रेजरी बिल निम्नलिखित में से किस अवधि में जारी नहीं किए जाते? तो दोस्तों इसमें दिया हुआ है 62 डे। कोशिका का सबसे पहला पता किसने लगाया? तो दोस्तों ये जो है रॉबर्ट हुक द्वारा लगाया गया 2027। एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट का मेज़बान कौन सा देश होगा? तो दोस्तों ये जो होगा आपका सऊदी अरब। अगला जो है बुकर पुरस्कार जीतने वाले भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति निम्न में से हैं अरुंधति रॉय। मई 2023 तक की स्थिति के अनुसार भारत के वायुसेना प्रमुख कौन है? तो दोस्तों वी आर चौधरी। दोस्तों अगला क्वेश्चन है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 2015 में दोस्तों शुरू की गई थी आपकी। अगस्त 2022 में सेरेना विलियम्स ने निम्नलिखित में से किस खेल में अपना संन्यास की घोषणा की है? तो दोस्तों ये जो है टेनिस के। अगला है निम्नलिखित में से भारत का कौन सा भौतिक खनिजों का भंडार है? दोस्तों ये है पठारी भाग। तो दोस्तों ऐसे ही जो है आपके क्वेश्चन इसमें दिए हुए हैं, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन पेपर नहीं है आपका। तो दोस्तों आपको देख लेना है कैसे क्या क्वेश्चन आते हैं। अगला क्वेश्चन है भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाएं हैं, 22 भाषाओं का दोस्तों इसमें उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों ये जो है आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर देता हूँ, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड करके आप जो है रीड कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट अपडेट जो है आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।